नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी? मैं हूं योगेश और आप सभी देख रहे हैं योगेश लर्निंग एकेडमी का प्यारा सा यूट्यूब चैनल। तो प्यारे साथियों, आज हम बात करने वाले हैं एंशिएंट हिस्ट्री के अंतर्गत, एंशिएंट हिस्ट्री के अंतर्गत Maurya dynasty के बारे में। Maurya dynasty में दोस्तों आज जो है ये हमारा मगध का उत्कर्ष नामक चैप्टर है और इस चैप्टर के अंतर्गत प्यारे साथियों हमने 10 वीडियो पहले बना ली हैं और 10 वीडियो का आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, तो वहां जाकर के आप पिछली वीडियोस को भी जरूर देख करके आए। यकीन मान के चले अगर आप उन वीडियो को आप देख लेते हैं तो यहां तक आपको बिल्कुल क्लियरिटी मिलेगी और आपको मजा आएगा पढ़-, पढ़ते हुए भी। अब दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं मौर्य साम्राज्य से संबंधित अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, जो बचा खुचा इतिहास है, यानी जो भी बातें उनसे संबंधित हैं वो बताने का प्रयास करूंगा इस वीडियो के दौरान। और साथ-साथ मैं बात करूंगा बिन्दुसार के बारे में और साथ-साथ मैं बात करूंगा महान सम्राट अशोक के बारे में इस वीडियो के अंतर्गत। तो प्यारे साथियों, मैं आपको बता चुका था कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो संस्थापक हैं। ये जो है वो संस्थापक हैं किसके? आप कहेंगे Maurya dynasty के। और Maurya dynasty का जो उद्भव हुआ था वो 322 बीसी में हुआ था भाई, 322 बीसी में हुआ था और दो सौ अट्ठानवे तक राज करते हैं। 322 से लेकर के दो सौ अट्ठानवे बीसी तक राज करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य। और इनके प्रधानमंत्री का नाम मैं आपको बता चुका था, इनके प्रधानमंत्री का नाम था चाणक्य अर्थात कौटिल्य, या फिर आप कह सकते हो विष्णुगुप्त। ये तीनों नाम एक ही व्यक्ति के हैं। साथ-साथ मैंने आपको बताया था कि इन्हीं की सहायता से, यानी कौटिल्य की सहायता से ही चंद्रगुप्त मौ-, मौर्य जो है वो हत्या कर देते हैं किसकी? आप कहोगे धनानंद की हत्या कर देते हैं और मगध के सम्राट बनकर के बैठ जाते हैं और मगध पर काबिज हो जाता है, या फिर यूं कह लीजिए मगध पर अब जो है वो कब्जा हो जाता है किसका? मौर्य वंश का। और यहां पर चलती है Maurya dynasty. प्यारे साथियों, मैंने आपको बता दिया था किस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य का इतिहास रहा है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लीज उस वीडियो को अवश्य देखें, उसके बाद आपको ये वीडियो देखने में मजा आएगा भाई। अब मैं प्यारे साथियों आपको कुछ बातें और बताने वाला हूं। ऐसा कहा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय पर अकाल, अकाल पड़ चुका था, यानी कि उनके साम्राज्य में अकाल पड़ा था, यानी सूखा पड़ा था। लोग जो है वो बहुत ज्यादा मर चुके थे, मृत्यु हो गई थी बहुत लोगों की भूखे मरने के कारण। ऐसे में इन सब का दोषी खुद को कौन मानते हैं? चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो इसका पछतावा करना चाहते हैं, यानी इसका पश्चाताप करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि आखिर उन्हीं के समय पर यह इस प्रकार का सूखा क्यों पड़ा है। तो बाद में कुछ लोगों के विद्वानों के द्वारा उनको बताया गया कि तुम्हारे समय पर सबसे ज्यादा हत्याएं हुई हैं, अर्थात तुमने सबसे ज्यादा जो है वो हत्याएं करी हैं, बलि दी है, जिस कारण से तुम्हारे समय पर यह सूखा पड़ा है।
तो चंद्रगुप्त मौर्य क्या करते हैं? चंद्रगुप्त मौर्य अब यहाँ पर जैन धर्म को अपना लेते हैं भाई। कौन से धर्म को अपना लेते हैं? जैन धर्म को। आप जानते हो जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इन सभी धर्मों की, इन सभी धर्मों की जो स्थापना हुई है वो हुई है सनातन धर्म के अंदर से ही। तो सनातन धर्म के अंदर कुछ कुरीतियाँ थी, उन कुरीतियों के चलते बहुत सारे लोग जो थे वो सनातन धर्म से टूट रहे थे और जैन धर्म में या कह लीजिए बौद्ध धर्म में परिवर्तित हो रहे थे। ऐसे ही चंद्रगुप्त मौर्य भी जो है ना वो जैन धर्म को अपना लेते हैं और यह पूछा जाता है कि जैन धर्म की शिक्षा किससे प्राप्त करते हैं। आप याद रखेंगे भद्रबाहु से। किससे याद रखेंगे? आप कहेंगे भद्रबाहु से इन्होंने जो है वो जैन धर्म की शिक्षा ली। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और उसके बाद क्या करते हैं, ये अपना सब कुछ त्याग करके, यानी अपना राजपाट जो गद्दी थी उसको छोड़ करके अपने बेटे, इनके बेटे का नाम है बिंदुसार, बिंदुसार को वहाँ का राजा बना करके, मगध का सम्राट बना करके ये चले जाते हैं कहाँ पर? सरवन बेलगोला में। सरवन बेलगोला कहाँ पर है? सरवन बेलगोला आप कहेंगे यह है कर्नाटक में। कर्नाटक में चंद्रगिरी की पहाड़ियों पर यह संलेखना व्रत धारण कर लेते हैं। और जब संलेखना व्रत धारण कर लेते हैं, संलेखना व्रत क्या होता है मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। संलेखना व्रत के अंतर्गत इंसान जो है वो एक प्रकार से अनशन पर बैठ जाता है, एक प्रकार से बिना पानी बिना खाए कुछ भी वो तपस्या करने लगता है और इसी कारण से अपने प्राणों को क्या कर देता है, त्याग देता है। इसी प्रकार से संलेखना व्रत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में कि उन पहाड़ियों का नाम बताइए जहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने प्राण त्याग दिए थे, उस व्रत का नाम बताइए जिसके द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने प्राणों को त्याग दिया था। आप अच्छी तरह से याद रखेंगे, श्रवण बेलगोला बहुत बार एग्जाम में यह क्वेश्चन बना हुआ है। अब प्यारे साथियों, इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य का इतिहास तो यहीं तक था। अब इसके बाद कौन आता है? आप कहेंगे उनका बेटा। बेटे का नाम क्या है? बिंदुसार। बिंदुसार गद्दी पर बैठता है कब? बिंदुसार गद्दी पर बैठता है दो सौ अट्ठानवे बीसी। देखो मैंने कहा 322 बीसी से लेकर के दो सौ अट्ठानवे बीसी तक कौन रहता है? चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त मौर्य के बाद दो सौ अट्ठानवे बीसी पे गद्दी पर बैठता है बिंदुसार। और याद रखेंगे कब तक राज करता है? दो सौ तिहत्तर बीसी तक। दो सौ तिहत्तर बीसी तक। इनसे संबंधित सबसे पहले क्या क्वेश्चन है? सबसे पहले तो यह पूछा जाता है कि इनके नाम, जैसे आप याद रखेंगे अमित्रघात पूछा जाता है। अमित्रघात, अमित्रघात उसे बोलते हैं जो शत्रुओं का नाश करता है। शत्रुओं का नाश करने वाले व्यक्तियों को कहा जाता है बिंदुसार अर्थात अमित्रघात। अमित्रघात के नाम से इनको जाना जाता था, ये इनकी उपाधि थी। साथ में आप नाम याद रखेंगे सिंहसेन। सिंहसेन के नाम से किसका नाम था? आप कहेंगे बिंदुसार। वारिसार, वारिसार के अलावा भद्रसार और भद्रसार के अलावा अमित्रोकोटिज, मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है भाई।
प्यारे साथियों, प्यारे बच्चों, आप याद रखेंगे अमित्रोकोटी जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, पूछा जाता है। किसका था? बिंदुसार का था। बिंदुसार कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे। आपको यह बात अच्छी तरह से याद रखनी है, इतिहास में मात्र एक ही शासक ऐसा हुआ है जिसके पिता भी महान थे और जिसके बेटे भी महान थे। बाप का नाम बताएँ, आप कहेंगे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य महान शासक था, उसके बेटे का नाम बिंदुसार और बिंदुसार के बेटे का नाम अशोक। सम्राट अशोक भी महान शासक था। तो कुल मिलाकर के एक ऐसा शासक जिसके पिता भी महान थे और जिसके बेटे भी महान थे। अगर कभी भी यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है तो प्यारे साथियों आपका जवाब क्या आएगा? आप कहेंगे बिंदुसार। उम्मीद करता हूं इतनी बातें आपके समझ में अवश्य आई होंगी। अब प्यारे साथियों हम बात करेंगे, इसके बाद आपको अच्छी तरह से याद रखना है बिंदुसार के समय पर, यानी बिंदुसार के समय पर दो विदेशी भारत के अंदर आए थे। विदेशी कौन कौन? एक का नाम तो आप याद रखेंगे फिलाडेल्फस। फिलाडेल्फस ये कहां से आया था भाई? आप कहोगे मिस्र से आया था। मिस्र अर्थात इजिप्ट, इजिप्ट से आया था। किसके द्वारा आया था? आप कहेंगे टॉलमी ने भेजा था इसको। टॉलमी सेकंड, ये टॉलमी सेकंड कौन था? ये मिस्र का राजा था। मिस्र के राजा टॉलमी के यहां से आया था फिलाडेल्फस। इसके अलावा बहुत प्यारा नाम आप याद रखेंगे डाइमेकस। बार बार एग्जाम के अंदर यह क्वेश्चन बनता ही बनता है कि डाइमेकस, डाइमेकस किसके दरबार से आया था? आप कहेंगे एंटियोकस के दरबार से। एंटियोकस, एंटियोकस कहां का शासक था? आप कहेंगे सीरिया का शासक था। असल में प्यारे साथियों इसके पीछे भी एक छोटी सी कहानी है, वो भी मैं आपके सामने स्पष्ट करना चाहूंगा। आप अच्छी तरह से याद रखेंगे, ये जो डाइमेकस है ना, ये जो डाइमेकस है, ऐसा हुआ कि बिंदुसार ने इसको पत्र लिखा। पत्र किसको लिखा? आप कहेंगे एंटियोकोटस को। और जब इसको पत्र लिखा तो पत्र में कहा कि मुझे तुम्हारे यहां से तीन चीजें चाहिए। कौन कौन सी? एक तो मंगाई उन्होंने सूखी अंजीर। सूखी अंजीर के अलावा आप याद रखेंगे एक मदिरा मंगाई। मदिरा समझते हो ना, शराब, दारू, उसको मंगाया। इसके अलावा प्यारे साथियों आप याद रखेंगे तीसरी चीज मंगाई थी दार्शनिक, जिसको कहा जाता है फिलोसफर। क्योंकि बिंदुसार जानना चाहता था सीरिया के बारे में, तो उसने कहा कि मुझे अच्छा सा कोई फिलोसफर तुम जरूर भेजो ताकि मैं तुम्हारे राज्य के बारे में, तुम्हारे देश के बारे में भी चंद बातें सीख सकूं, जान सकूं। अब ऐसी स्थिति में ये जो एंटियोकस है ना, एंटियोकस ये क्या करता है, ये सिर्फ दो चीजें तो भेज देता है। ये कहता है कि भैया सूखी अंजीर ले जाओ, दूध में मिलाओ और पी जाओ, ये तो बोलता है। साथ ही साथ ये क्या करता है, मदिरा भी लेके जाओ भाई, मदिरा भी। लेकिन दार्शनिक भेजने से साफ-साफ इनकार कर देता है और ये डाइमेकस को दो चीजों के साथ में भेज देता है।
और कहता है कि भाई दार्शनिक हमारे यहाँ पर आपको नहीं मिल सकते। देखो आप समझ सोच सकते हो, यानी उस समय पर भी ये लोग इतने विकसित थे, ये जानते थे कि अगर हमने अपना दार्शनिक भेज दिया तो हो सकता है कि वो सीरिया के कुछ राज्य जाकर के भारत में खोल दे, जिसके कारण दोबारा से एक आक्रमण यहां पर हो जाए। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए, ऐसी स्थिति से बचने के लिए एंटियोकस ने क्या किया था, डाइमेकस के हाथ सूखी अंजीर तो भेज दी, साथ ही साथ उसने मदिरा भी भेज दी, लेकिन उसने दार्शनिक कोई नहीं भेजा। तो उम्मीद करता हूं यह बात आपके समझ में आई होगी। अब प्यारे साथियों, अब मैं आपको बताने वाला हूं, ये जो बिंदुसार है ना, इस बिंदुसार के दो बेटे थे। बड़े बेटे का नाम था सुसीम, बड़े बेटे का नाम सुसीम, और जबकि छोटे बेटे का नाम था अशोक। बड़े बेटे का नाम सुसीम, छोटे बेटे का नाम अशोक। ऐसा कहा जाता है कि अशोक जो है ना, बचपन से ही काला था काफी, जिस कारण से उसके पिता यानी बिंदुसार भी उसको ज्यादा पसंद नहीं करते थे, या फिर उसकी कुछ कुरीतियां थी जिसके कारण उसे वो पसंद नहीं करते थे। जबकि सुसीम को वो ज्यादा चाहते थे, और वो चाहते थे कि उनके बाद गद्दी पर अगर कोई राजा बैठे तो वो कौन होगा, सुसीम होगा। ऐसी स्थिति में वो सुसीम को, सुसीम को क्या करते हैं, कंधार नाम सुना है ना आपने, कंधार, गांधार, या फिर आप कह सकते हो जो तक्षशिला जहां पर था, भारत के बाहर अफगानिस्तान वाला जो इलाका है, उस इलाके में क्या हुआ करता था भाई, उस टाइम पर वहां पर था तक्षशिला। भारत की पहली यूनिवर्सिटी वहां पर हुआ करती थी। उस यूनिवर्सिटी में, उस यूनिवर्सिटी में या उस यूनिवर्सिटी में उस पूरे इलाके में भेज दिया जाता है वहां का गवर्नर बना करके किसको, सुसीम को, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि वहां पर उस टाइम पर विद्रोह होने लगा था, यानी बिंदुसार का विद्रोह होने लगा था और लोग उनको पसंद नहीं करते थे। तो इस विद्रोह को दबाना बड़ा जरूरी था, क्योंकि धीरे-धीरे करके यह विद्रोह बड़ा रूप ले लेता और धीरे-धीरे करके हो सकता है कि मगध का ये जो साम्राज्य है ये खतरे में आ जाता, यानी Maurya dynasty जो है वो खतरे में आ जाती। तो ऐसी स्थिति में कहा जाता है कि बिंदुसार सुसीम को भेज देता है कहां पर, कंधार में, और वहां कहता है कि तू जाकर के विद्रोह को दबा, गवर्नर बना करके भेज देता है। जबकि अपने दूसरे बेटे, छोटे बेटे यानी अशोक को ये कहां भेज देता है, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में भेज देता है नीचे की साइड में। इसके अलावा फिर ये इसको नीचे राजा बनाता है उज्जैन का, उज्जैन का आप नाम याद रखेंगे, उज्जैन का गवर्नर बना करके भेज देता है। अवंती भी आप बोल सकते हो, तो अवंती का इसको क्या बना करके भेजता है, ये गवर्नर बना करके भेज देता है। अब ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में ये जो सुसीम है, कहा जाता है कि नाकाम रहता है तक्षशिला के विद्रोह को दबाने में। जब तक्षशिला के विद्रोह को दबाने में यह नाकाम रहता है तो ऐसी स्थिति में जो अशोक है, अशोक को यह बुलावा भेजता है कि अशोक जल्दी से आए और जल्दी से आकर के विद्रोह को दबाए। कहां? आप कहेंगे तक्षशिला में। वहां पर भाई आप जानते हो, ऐसा कहा जाता है कि अशोक को शुरू से ही क्रूर शासक माना गया है। श्रीलंका के तो ग्रंथों में अशोक को इतना क्रूर बताया गया है कि ये कहा, यह यहां तक कहा गया है कि ये जो अशोक है इसने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या कर दी थी सिर्फ राजगद्दी के लिए, ऐसा कहा जाता है। अब वो बात हालांकि हमारे ग्रंथों के हिसाब से या फिर हमारे दृष्टिकोण के हिसाब से या हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि वो चीजें कहीं पे एग्जाम में पूछी नहीं गई हैं और ना ऐसा कुछ देखने को मिलता है। ये सिर्फ श्रीलंका के एक ग्रंथ में ऐसा लिखा हुआ है। तो ऐसे में क्या करता है, ये जो अशोक है ना, अशोक को बुलाया जाता है तक्षशिला में, या फिर अपने पास बुलाता है पाटलिपुत्र में कौन? बिंदुसार। और बिंदुसार कहता है कि भाई तुम जाओ, जाकर के क्या करो, तक्षशिला के विद्रोह को दबाओ। अब ये जो अशोक है, ये जाकर के क्या करता है, वहाँ पर जाकर के अपनी तलवार चलाता है, और तलवार चलाता है तो सारे लोग जो है ना, सुसीम जो है वो वापस आ जाता है और ये विद्रोह को दबा देता है। इससे जो है बिंदुसार बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और यह कहा जाता है कि बिंदुसार जो है ना, बाद में इसको क्या कर देता है, राजा बनाने के लिए संकल्पित हो जाता है, राजा बनाने के लिए वो बाध्य हो जाता है। अब ऐसी स्थिति में आप याद रखेंगे, पूछा जाता है कि बिंदुसार के प्रधानमंत्री का नाम, भाई आप जानते हो अच्छी तरह से बिंदुसार के पिता का नाम क्या था, आप कहेंगे, आप कहेंगे चंद्रगुप्त मौर्य। ये जो चंद्रगुप्त मौर्य है, इसके दरबार में प्रधानमंत्री कौन था? चाणक्य। यही चाणक्य बिंदुसार के दरबार में भी क्या था? प्रधानमंत्री था। लेकिन धीरे धीरे देखते ही देखते देखते ही देखते जब ये बूढ़ा हो जाता है तो ऐसा कहा जाता है कि इसी का पोता, जिसका नाम क्या है, इसी का पोता राधा गुप्त, ये दरबार में किसके आखिरी समय पर, यानी बिंदुसार के आखिरी समय पर बनता है ये प्रधानमंत्री। और ये अशोक को बड़ा पसंद करता है और क्या करता है, अब ये बिंदुसार के द्वारा राजा बना दिया जाता है। किसको? बिंदुसार के द्वारा राजा बना दिया जाता है सम्राट अशोक को। यानी अशोक जो है वो क्या बन जाता है, यहां पर राजा बन जाता है। और ऐसा कहा जाता है कि बिंदुसार की यहां पर मृत्यु हो जाती है। अब इसी प्रकार से दोस्तों ये जो सुसीम है, बाद में सुसीम को भी चाल में फंसा कर सके, जिस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को मारा था, ठीक उसी प्रकार से अपने ही सगे भाई सुसीम की भी हत्या कर देता है कौन? अशोक। क्योंकि सुसीम और अशोक के बीच में युद्ध होते हैं सत्ता को लेकर के। अब ऐसे में अशोक गद्दी पर बैठ जाता है और चंद्रगुप्त मौर्य के बाद, बिंदुसार के बाद एक नया शासक जिसका नाम था सम्राट अशोक, ये गद्दी पर काबिज हो जाता है। ये बनता है महान सम्राट अशोक। एक छोटी सी बात आप याद रखेंगे, पूछा जाता है कई बार कि आखिर बिंदुसार का बौद्ध, बिंदुसार का धर्म कौन सा था, यानी इसने कौन सा धर्म अपनाया था। तो आप कहेंगे एक नया धर्म, मैंने आपको बताया था मखली गोसाल, जो कि जैन धर्म से संबंधित, मैंने आपको बताया था कि मखली गोसाल, मखली गोसाल जो थे वो महावीर जैन के मित्र थे। उन्होंने एक नया धर्म प्रचलित किया था, प्रचलन किया था नए धर्म का, जिसका नाम था आजीवक संप्रदाय। आजीवक संप्रदाय, तो आजीवक संप्रदाय को मानने वाला था कौन? बिंदुसार। लेकिन बात करें सम्राट अशोक के बारे में, तो सम्राट अशोक के बारे में बात कर लेते हैं। सम्राट अशोक गद्दी पर कब बैठते हैं? दो सौ उनहत्तर बीसी से 332 बीसी तक ये रहते हैं गद्दी पर। दो सौ उनहत्तर बीसी से लेकर के 232 बीसी तक। शुरुआत में तो ऐसा कहा जाता है, देखो आप यहां पर देख भी सकते हो, ये देखिए कार्यकाल, ये क्या लिखा हुआ है? दो सौ तिहत्तर। और यहाँ क्या लिखा हुआ है? दो सौ उनहत्तर, यानी चार साल तक, बीच का चार साल कोई गद्दी पर नहीं था। यहाँ पर लगातार जो है वो अशोक और सुसीम के बीच में लड़ाइयाँ लड़ी गई। ऐसा कहा जाता है कि अशोक और सुसीम लगातार जो है वो गद्दी के पीछे क्या हो रहे थे उस टाइम पर? युद्ध लड़ रहे थे, यानी लड़ाइयाँ इनके बीच में चल रही थी। तो चार साल तक संघर्ष करना पड़ा सम्राट अशोक को सत्ता को पाने में। अब प्यारे साथियों, जब सम्राट अशोक गद्दी पर बैठ जाते हैं तो आप इनके बारे में थोड़ी सी बातें याद रखें। पेपर में पूछी जाती है कि इनका जन्म कब हुआ था, आप कहेंगे 304 बीसी में। 304 बीसी में होता है इनका जन्म। तो ये बात आपके दिमाग में अच्छी तरह से उतर गई होगी और मैं उम्मीद करता हूँ आप अच्छी तरह समझ भी पाए होंगे। अब प्यारे साथियों, इसके अलावा आपको याद रखना है इनकी माता का नाम सुभद्रांगी, ये भी आपको नाम याद रखना है। बहुत most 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 important question है कि सुभद्रांगी किसकी माता का नाम है? आप कहेंगे सम्राट अशोक की या फिर अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी। उम्मीद करता हूं इतनी बात आपके समझ में आई होगी। अन्य नाम कौन कौन से रहे हैं सम्राट अशोक के? एक नाम आप याद रखेंगे देवनाम। देवनाम किसका नाम कहा जाता है? तो आप कहेंगे सम्राट अशोक का। इसके अलावा प्रियदर्शी, प्रियदर्शी के नाम से भी ये बड़े प्रचलित थे, ये भी इनकी उपाधि थी। अब बात करेंगे बच्चों सम्राट अशोक, इनके जो अभिलेख हैं उन अभिलेखों के बारे में। मतलब भाई सम्राट अशोक नाम का कोई राजा यहां पर राज करता था, इस बात का कैसे पता चलता है? तो कुछ अभिलेख हैं जिनसे इस बारे में पता चलता है। जैसे कौन कौन से अभिलेख हैं? मास्की अभिलेख। मास्की अभिलेख आपका कहां मिलेगा? कर्नाटक में है, कर्नाटक। मास्की अभिलेख या फिर इसे मॉस्की अभिलेख के नाम से भी जाना जाता है प्यारे साथियों। मास्की अभिलेख आपका कर्नाटक में है और सबसे पहले इसी में पता चलता है कि सम्राट अशोक नाम का भी कोई व्यक्ति था। उसके बाद गुर्जरा, गुर्जरा अभिलेख ये भी आप याद रखेंगे मध्य प्रदेश में है। इसके अलावा नेट्टूर ये कर्नाटक में है। प्यारे साथियों याद रखेंगे उदय गोलान ये कर्नाटक में है। शुरू के चार जो मैंने आपको बताए हैं, इन चार में से तीन तो आपके कर्नाटक में है, जबकि गुर्जरा वाला कहां पर है? एमपी यानी मध्य प्रदेश में है। तो ये बात भी आपके याद रखनी है आपको। इसके अलावा ये अब देखो, ये तो पता चल चुका था कि भैया अशोक का नाम इन चारों ही अभिलेखों में है, तो ऐसा तो था कि हाँ भाई कोई राजा अशोक नाम का है, लेकिन ये वही अशोक है जिसने, जिसका नाम मास्की अभिलेख में भी है। क्या ये वही अभी, वही अशोक है जिसका नाम गुर्जरा अभिलेख में भी, क्या ये सब व्यक्ति एक ही बारे में है? तो इस बारे में कैसा पता चले? तो याद रखेंगे एक अभिलेख था जिसमें भवरू अभिलेख है, भवरू अभिलेख। भवरू अभिलेख में स्वयं को अशोक ने मगध का सम्राट बताया है और इसी के थ्रू पता चलता है कि सारे के सारे अभिलेख जो है वो किसके थे? अशोक के अभिलेख थे। भवरू अभिलेख मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम में बना हुआ है, पूछा भी जा सकता है दोबारा से, रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, पूछा जाएगा किस अभिलेख के द्वारा यह पता चलता है। सबसे पहले पता चलता है कि जिसमें जिसमें मगध का सम्राट खुद को, स्वयं को किसने बताया है? अशोक ने बताया है। तो आप कहेंगे भवरू अभिलेख। अब क्वेश्चन ये भी याद रखना है कि आखिर इन अभिलेखों को खोजा किसने था? सर्वप्रथम इनके बारे में बताया किसने था, खोजा किसने था? तो आप याद रखेंगे टी फेंतेलर ने। टी फेंतेलर पहले व्यक्ति थे 1750 ईस्वी में, उन्होंने सबसे पहले बताया था कि आखिर ये जो अभिलेख हैं वो अशोक के अभिलेख हैं और इनको खोजा गया था। लेकिन क्या उन्होंने पढ़ भी लिया था इन अभिलेखों को? तो आप कहेंगे नहीं। पढ़ा किसने था? जेम्स प्रिंसेप ने, यह भी आप याद रखेंगे। अट्ठारह के आसपास इनको पढ़ा गया है। अब प्यारे साथियों, अभिलेखों की भाषा कैसी है यह भी जानना जरूरी है, एग्जाम में बनता है। और आपसे पेपर में जो क्वेश्चन आएंगे मोस्टली वो भारत से संबंधित इनके जो अभिलेख हैं उनके बारे में ही आएंगे। तो याद रखेंगे भारत में जितने भी अभिलेख प्राप्त हुए हैं उन सभी में जो लैंग्वेज है, जो लिपि है, वो कौन सी है? ब्राह्मी लिपि है। यानी भारत में जितने भी अभिलेख हैं उनमें ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। जबकि पाकिस्तान वाले इलाके में जितने भी अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें खरोष्टी लिपि मिली है, खरोष्टी लिपि। जबकि अफगानिस्तान वाले अभिलेखों में अरमाइक लिपि का सत्यापन हुआ है, अरमाइक लिपि मिली है, यानी इनके अभिलेख जो है वो अरमाइक लिपि में लिखे गए हैं। जबकि तुर्की वाले इलाके में ग्रीक भाषा का, ग्रीक ग्रीक लिपि का यूज हुआ है। तो उम्मीद करता हूं इतनी बातें आपके समझ में अवश्य आई होंगी। एक बात और याद रखेंगे, कलिंग युद्ध, इसके बारे में हालांकि हम नेक्स्ट वीडियो में बड़े विस्तार से चर्चा करने वाले हैं, लेकिन अभी मैं आपको बताता हूं कि कलिंग युद्ध जो है ये 261 बीसी में लड़ा गया था और 261 बीसी में यानी राजा बनने के आठ साल के बाद, यानी आठवें साल में अशोक सम्राट ने इस नरसंहार को करा था, यानी इस युद्ध को लड़ा था। और उसके बाद से ही अशोक सम्राट जो है वो बौद्ध धर्म में परिवर्तित हो गए थे, यानी उन्होंने बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लिया था और तलवार को पूर्ण रूप से त्याग कर दिया था। यही कहा जाता है कि जो आपका मौर्य साम्राज्य है इनकी पतन का कारण भी यही कहा जाता है कि तलवार छोड़ देना किसका, अशोक के द्वारा। उसके बारे में डिटेल से बात कर रहे होंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो मुझे दीजिए इजाजत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्यारे साथियों। लगे रहिए इसी तरह से, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद प्यारे साथियों।